दोस्तों, इस दुनिया में मछलियों की अट्ठाईस हजार प्रजातियां पाई जाती है। जब हम किसी मछली के बारे में बात करते हैं तो उसे किसी तालाब, कुआं या समुद्र से इमेजिन करते हैं, क्योंकि मछलियों की दुनिया पानी होती है। यह इस दुनिया के बिना अधूरा होता है। छोटा हो या बड़ी मछली, सभी पानी में ही पाए जाते हैं। हम बचपन से मछली के बारे में सुनते आए हैं कि मछली का जल ही जीवन है, इसके बिना वो अधूरा है। अगर हम कहें कि मछली पानी के अलावा रेत में भी बड़े आराम से रहते हैं तो शायद आप हमारे बात पे यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि ये बात सोचने में भी इम्पॉसिबल लगती है। आप यकीन भी कैसे करेंगे? लेकिन आज हम कुछ अजीबोगरीब मछलियों के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि नदी, तालाब, समुद्र के साथ-साथ ज़मीन में भी काफ़ी लंबे समय तक सर्वाइव कर सकते हैं। कुछ तो उड़ भी सकते हैं। इस बात पे बिना समय गंवाए हुए शुरू करते हैं एक और एपिसोड। अफ्रीकन लंच फिश। ये मछली अफ्रीका, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। बाकी मछलियों की तरह आमतौर पर वो पानी में ही रहते हैं, लेकिन जब मौसम बदलता है और तापमान काफ़ी गर्म हो जाता है, ऑलमोस्ट हर जगह पानी की कमी होने लगती है, जिसके कारण से नदी, तालाब जब दम तोड़ देता है तो लॉन्ग फिश रहने का दूसरा रास्ता तलाश लेती है। दरअसल अपने आस पास के बचने के लिए ये मछली पानी से बाहर आकर मिट्टी के अंदर घुसकर रहने लगती है। दरअसल अपने शरीर से एक खास प्रकार का रसायन लिक्विड निकालकर अपने शरीर के ऊपर लगा लेती है और अपने शरीर के इर्द गिर्द प्रोटेक्शन का लेयर तैयार कर लेती है और उसी कवर में लंबे समय के लिए सो जाती है। इस हाइबरनेशन पीरियड के दौरान दोबारा बारिश के मौसम आने का इंतजार करती है, जो कई बार काफ़ी लंबे समय के लिए भी निकल जाता है, लेकिन उससे इन्हें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि इस मछली के बारे में कहा जाता है कि पाँच साल के बीच तक भी बिना खाए पिए वो जिंदा रह सकती है। दरअसल जब ये ज़मीन के अंदर होती है तो शरीर के मेटाबॉलिज्म को लगभग साठ गुना तक कम कर लेती है, जिससे वो सर्वाइव रिक्वायर्ड बढ़ जाता है और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इतना समय के लिए बढ़ जाता है, कम से कम अगली बारिश तक तो वो रह ही सकती है। जब महीने बाद मौसम फिर से अपना करवट बदलता है और वर्षा होने से नदी तालाब फिर से भरने लगते हैं, तब लॉन्ग फिश पानी में चली जाती है। इन्हें लंबे समय तक इनएक्टिव रहने के कारण पहले जैसे आकार में आने के लिए महीनों दिन तक समय लग जाता है। सबसे मजेदार बात यह है कि कई बार घर बनने के लिए मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं, इसे भी इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन चूंकि ये अपना आप को कवर करके रखते हैं। बारिश का एहसास होने पर दीवारों से भी वो बाहर निकल आती है। किली फिश, ये छोटे मछली देखने में इतनी खूबसूरत होती है कि हर कोई इनके तरफ आकर्षित होता है। इस मछली की खास बात यह है कि पानी से बाहर एक या दो दिन नहीं बल्कि सात से दस दिन तक बड़े आराम से सरवाइव कर लेती है और आमतौर पर मछलियों का उम्र पाँच से सात वर्ष तक होती है, लेकिन अफसोस किली फिश का उम्र एक वर्ष तक के ही मानी जाती है। एक्चुअली ये मछली बहुत ज़्यादा एक्टिव होती है। अगर आप इन्हें छलांग लगाते हुए देख ले तो आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि ये मछली मिसाइल की तरह पानी से बाहर आती है और जमीन में या पेड़ पर छलांग लगाकर रेंगने वाले छोटे-मोटे कीड़े को अपना शिकार बना लेती है और उतना ही फुर्तीले के साथ पानी में चली जाती है। इसलिए।